कि नमस्कार मैं रंजन कुमार अम्रिक तिदी निसे की और से आपका हादिक स्वाद करता हूँ आज यहाँ बिहार लजीतका अकाडमी के आठ गैलरी में एकल प्रदर्शनी आईजित हुआ है महिला चितरकार प्रियंका अंबस्ट की और से जोकी डिल्ली निवासी हैं नमस्कार जी अपना परिचे देंगे आज यहाँ प्रियंका जी के एकल प्रदर्शनी में मैं आज गेस्ट आमंत्रित हुँ मेरी तरह से प्रियंका जी को बहुत बहुत शुफ कामना आए बहुत अच्छा काम उन्होंने किया है और अपने आप में एक यह बहुत ब्रेव कदम है उनका कि उन्होंने पहली बार एकल प्रदर्शनी आयोजित की और वो पत्ना के ललित कला गारी में अभी उनको बहुत सबसे खुशी की बात है आज कला जगत में उनकी इंट्वी हो गई बिल्कुल आज उनके लिए बहुत इखास दिन है कला जगत में अज इंट्री हुई है और मुझे बहुत अच्छा खील हो रहा है कि उन्होंने मतलब कभी मेरी उन से बात हुई होगी सोशल मीडिया पर हम दुसरे को जानते थे कभी उन से बात होई होगी में बूल भी गई थी मैं उनके बाती ठीफ, पर उन्होंने कहा कि वो मेरे बातों से बहुत क्रमावित हुई, और उसी से प्रमावित होके उन्हें िखियाल आया परसाहियां रंगों को भी इसका रंग चिकीट्सा जो है उस पर भी यह चीत्र जो है चीट परसनी पर उसका यह संदेश दे रही है तो आप शब को वेश्व पृत्वी दिवस की बहुत-बहुत बढ़ाई और रंग अपने आप में एक हीलिंग पावर रंग में होता और इस अपने रंगों के माध्यम से उन्होंने आज प्रकृति दिवस पे एक अर्थ दिवस पे एक प्रकृति के नाम एक संदेश दिया है कि यह जो रंग होते हैं वह बहुत सुपून पहुंचाते हैं आज के बादम भाद भाली जिंदगी में यह सुपून भरे रंग जो उन्ह तो सभी आम जनों कलाकार बंधु सबको यह कहना चाहूंगी यह प्रिच्वी जो हो हमारा घर है इस घर को हरा भारा सुंदा सुरक्षित बनाना हमारा ही करताव है तो मैं यह नहीं कहूंगे कि हमें बहुत बड़े-बड़े कदम यह कर देना जंगल बनाना है खेती करनी है हम अपने चोटे-चोटे कदमों से ही इदर अधर कच्रा ना फैला है खासकर प्लास्टिक और यह वेस्ट आज घर मोबाइल है उसके चार्जर बैटरीज है यह जो अच्छे से हम उसको ऐसे करें कि वह रिसाइकल हो अपसाइकल हो यह इदर अधर ना जाएं लाइं लाइं या कहीं किसी जगह पे तो उसकी थोड़ी देखभाल भी करें उसमें नेमेत रुप से पानी खार दें ताकि वह पेड़ चोटे-पादे व्रिक्ष बन जाएं तो कि सिफ लगा के छोड़ देने से काम नहीं चलेगा वो मुर जाएंगे मर जाएंगे तो हम जो भी करें उसक कर दो